स्टेट बैंक ऑफ पटियाला आजकल हैकरों की वज़े से विवादों में घिरता जा रहा है इसकी वज़े है इस बैंक के खाताधारकों के अकाउंट में से पैसे गायब हो जाना फिछले कई दिनों में इस बैंक के कई ग्राकों के साथ इस तरह की धोका जड़ी हो चुकी है बैंक के ग्राकों के मुताबिक उन्होंने ना तो अपना ATM इस्तमाल किया और ना ही बैंक से पैसे निकाले लेकिन फिर भी उनके खाते से पैसे गायब हो गए पुलीस ने मामले की जाच शुरू कर दी है पुलीस की साइबर क्राइम सेल बैंक के ATM की CCTV फुटेज भी जाच कर रही है पैसे गायब होने की घटना के बाद बैंक ने इट्रांस्टर की सुविधा भी ग्राकों के लिए बंद कर दी है